Hello everyone, welcome to my channel Ngastrovisions. आज के वीडियो का टॉपिक है लगन के स्वामी या Ascendant Lord यानी कि लग्नेश की प्लेसमेंट हमारी कुंडली के बारह भावों में। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी कुंडली में बारह भाव होते हैं, उनमें से फर्स्ट हाउस जो होता है, फर्स्ट भाव जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसे हम लगन बोलते हैं। लगन यानी असेंडेंट। ये लगन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत पावरफुल होता है। इससे हम अपनी लाइफ के 50% तक की प्रेडिक्शंस को जानने में सामर्थ्य होते हैं। अगर हमें लगन के बारे में पता हो या हमारे लग्नेश के बारे में पता हो तो हमारी जिंदगी की 50% तक की प्रेडिक्शंस जो हैं वो हम काउंट डाउन कर सकते हैं। लगन जो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, उसके साथ ही लग्नेश भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। लगन हमारी जिंदगी की आ, सभी मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ों को दर्शाता है, जैसे कि हमारी पर्सनालिटी, हमारा ऑरा, हमारा नेम एंड फेम, हमारा स्टेटस, हमारी हेल्थ, हमारे रिलेशंस, हमारी जॉब एंड प्रोफेशंस, हमारी लुक्स, सभी चीज़ें जो हैं वो असेंडेंट पे या लगन पे ही डिपेंड करती हैं। तो जैसे कि लगन बहुत इंपॉर्टेंट है तो लग्नेश यानी कि लगन का स्वामी जो होगा, जो भी ग्रह लगन का स्वामी होगा वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत पावरफुल हो जाता है। यही लग्नेश या लगन का जो स्वामी होता है जब कुंडली के बारह भावों में बैठता है तो जिस जिस भाव में ये बैठता है उसकी सिग्निफिकेशंस को ये बहुत बढ़ा देता है। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि जातक को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं उस हाउस के, या बहुत स्ट्रांग रिजल्ट्स मिलते हैं उस हाउस के जिस हाउस में उसका लग्नेश प्लेस्ड होता है। तो आज के वीडियो में हम यही जानेंगे कि हमारा लग्नेश किस हाउस में जाए तो हमें क्या फल देगा। वीडियो शुरू करने से पहले I would like to request you all कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बारी आएगी फर्स्ट हाउस की, यानी कि अगर हमारा लग्नेश जो है, लगन का स्वामी जो है, वो अगर फर्स्ट हाउस यानी कि लगन में ही विराजित हो तो हमें क्या मिल सकता है।
जैसा हमने पहले बात करी कि लगन का स्वामी जो है वो बहुत ही पावरफुल और बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, जिस हाउस में बैठता है उसकी सिग्निफिकेंसेस को बढ़ा देता है। इसके साथ साथ ही एक सूत्र astrology में ये भी है कि जिस भाव का स्वामी उसी भाव में बैठे उसके फलों को भी बढ़ा देता है। तो अगर लगन का स्वामी लगन में ही विराजित हो तो ये हमें बहुत अच्छी सेहत देगा, बहुत अच्छी हेल्थ देगा, बहुत लंबी आयु दे सकता है, एज हमारी लंबी हो सकती है, हमारी लुक्स अच्छी हो सकती हैं, ब्यूटी दे सकता है, मान सम्मान दे सकता है, इज्जत दे सकता है सोसाइटी में, हमारा कैरेक्टर अच्छा हो सकता है, हमारी पॉजिटिव सोच हो सकती है, हम सकारात्मक तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, हम लाइफ में सक्सेसफुल हो सकते हैं, हमारी गेन्स जो होंगे लाइफ में बहुत अच्छे होंगे, हमारे साथ बहुत सारे लोग जुड़ना चाहेंगे, हमें कुल मिलाकर एक अच्छा नेम एंड फेम का स्टेटस जो है वो लग्नेश के लगन में होने से मिल सकता है। अब चलते हैं दूसरे भाव में। अगर लगन का स्वामी या लग्नेश दूसरे भाव में विराजित हो तो हमारी जो स्पीच है वो बहुत अच्छी हो सकती है, हमारी बोलचाल अच्छी हो सकती है, हमारा खान पान अच्छा हो सकता है, हम फैमिली से, फैमिली वैल्यूज से जुड़े हो सकते हैं, हमारा बैंक बैलेंस अच्छा हो सकता है, बैंक बैलेंस में बढ़ोतरी हो सकती है, फैमिली की केयर हो सकती है, हमारी फैमिली के साथ अटैचमेंट हो सकती है, फैमिली का इम्पैक्ट हम पर ज़्यादा हो सकता है, मॉरल वैल्यूज जो हैं हमारी फैमिली से जो मिलते हैं वो अच्छे हो सकते हैं, हम संस्कारी हो सकते हैं, सोसाइटी में हमारी फैमिली को मान सम्मान मिल सकता है, नेम एंड फेम वाली फैमिली हो सकती है। लग्नेश अगर तीसरे भाव में गया हो तो हम अपने सिबलिंग्स, अपने भाई बहनों से अटैच हो सकते हैं, हम अपने फ्रेंड्स से, अपने नेबर से हमारी अच्छी बॉन्डिंग हो सकती है, हमारे लाइफ में स्ट्रगल्स भी हो सकती हैं, हम हार्ड वर्किंग भी हो सकते हैं क्योंकि थर्ड हाउस जो है वो एफर्ट्स का भी है। हम मेहनत से आगे बढ़ सकते हैं, मेहनत ज़्यादा करके अपनी ज़िंदगी में अच्छे फल प्राप्त कर सकते हैं। थर्ड हाउस छोटी मोटी यात्राओं का भी है, तो हमारे जीवन में छोटी मोटी यात्राएं होती रहेंगी। ये हाउस जो है वो हॉबीज का भी है, कम्युनिकेशंस का भी है और हमारे स्किल्स का भी है। तो इन सब चीज़ों में बढ़ोतरी हो सकती है, हमें अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, हम अच्छे आर्टिस्टिक स्किल्स के हो सकते हैं, हमारी हॉबीज अच्छी हो सकती हैं, हम हॉबीज को अपना प्रोफेशन भी बना सकते हैं, हमारी कम्युनिकेशन अच्छी हो सकती है, सेल एंड परचेस के फील्ड में, सेल मार्केटिंग के फील्ड में हम आगे बढ़ सकते हैं।
लग्नेश अगर चौथे भाव में गया हो तो चौथा भाव जो है हमारी मातृ सुख का, हमारे सुख का, हमारी लग्जरीज का है तो इसलिए हमारी हमारी जो अटैचमेंट होगी वो अपनी मदर से होगी, अपनी होमलैंड से हो सकती है, हमारी प्रॉपर्टी अच्छी हो सकती है, हमारे जीवन में व्हीकल सुख अच्छा हो सकता है, हमारी स्टार्टिंग की एजुकेशन जो है वो अच्छी हो सकती है। नेटिव में खुद से अर्निंग करने का एक जज्बा हो सकता है। हर तरह के मटेरियलिस्टिक सुख जो हैं वो हमारे जीवन में हो सकते हैं। हर तरह के लग्जरीज एंड कंफर्ट्स हम अटेन कर सकते हैं। डोमेस्टिक पीस, घरेलू वातावरण या शांत माहौल और पीस ऑफ माइंड, मन की शांति, मन का सुकून हमें अच्छा प्राप्त हो सकता है। लग्नेश अगर पंचम भाव में गया हो तो पंचम भाव भी त्रिकोण का भाव है। यहाँ जाने से लग्नेश के फलों और पंचम भाव के फलों में काफी वृद्धि हो जाती है। हमारी एजुकेशन का भाव होने की वजह से हमारी पढ़ाई या एजुकेशन जो है वो बहुत उच्च स्तर की हो सकती है। हम इष्ट देव से अपने कनेक्ट हो सकते हैं, अपनी मंत्र साधना जो है वो कर सकते हैं। हमारे जीवन में अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी आ, आ सकती हैं अगर लग्नेश जो है वो पंचम भाव में हो। हम लोग अपने संस्कारों से, अपने ट्रेडिशन से जुड़ सकते हैं अगर लग्नेश जो है वो पंचम भाव में गया हो। संतान का सुख जो है वो बहुत अच्छा देखा जाता है। इंसान की जिंदगी में प्रेम प्रसंगों की, लव अफेयर्स की एक तरह से पॉजिटिविटी जो है वो मिलती है अगर लग्नेश पंचम भाव में गया हो। ये भाव एंटरटेनमेंट का भी है तो हमारे सोर्सेज ऑफ एंटरटेनमेंट या मीन्स ऑफ एंटरटेनमेंट जो होंगे वो बहुत ही उच्च स्तर के और अच्छे होंगे। ये भाव जो है वो आर्टिस्टिक स्किल्स भी देता है, तो जो लोग एक्टिंग में या आ, किसी तरह के आर्ट से कनेक्टेड हैं उनके लिए भी ये बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स लेके आता है। छठा भाव जो है वो हमारे जीवन में रोग, ऋण और शत्रु को दर्शाता है। इसलिए अगर लग्नेश छठे भाव में चला जाए तो यो इन सब चीजों की वृद्धि हो जाती है। हमारे जीवन में रोग बढ़ जाते हैं, कर्ज जो है वो बढ़ जाता है, कंपटीशन बढ़ जाता है, हमारे जीवन में एनिमीज जो हैं वो बढ़ जाते हैं, हेल्थ इश्यूज आने लग जाते हैं, छोटे मोटे एक्सीडेंट्स होते हैं, कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल्स आना शुरू हो जाते हैं, हर काम में कोई ना कोई रुकावट हो सकती है।
डेली लाइफ में, डेली रूटीन में ये एक पॉजिटिव रिजल्ट भी लेके आ सकता है कि हम अपनी डेली रूटीन को अच्छी तरह से मेंटेन भी कर सकते हैं। लेकिन ये भाव कंपटीशन का भी है, डिस्प्यूट्स का भी है, तो हमारे जीवन में झगड़े भी बढ़ सकते हैं। लोन्स का है तो लोन्स भी बढ़ने के चांसेस हो सकते हैं। छोटी मोटी बीमारियां तो चलती ही रहेंगी। लग्नेश का सप्तम में जाना भी काफी हद तक अच्छा माना जाता है। सप्तम भाव जो है वो हमारे जीवन में मैरिज का माना जाता है, तो इसलिए स्पाउस जो होगा वो केयरिंग हो सकता है। अगर लग्नेश सप्तम भाव में गया हो, स्पाउस अच्छा मिल सकता है, लंबी दूरी की यात्राएं हो सकती हैं, फॉरेन में सेटलमेंट के योग भी बन सकते हैं, फॉरेन में लैंड हो सकती है। ये हाउस बिजनेस का है तो बिजनेस की ग्रोथ भी अच्छी हो सकती है, बिजनेस के प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे हो सकते हैं नेटिव की लाइफ में अगर लग्नेश सेवंथ हाउस में गया हो। लग्नेश का सेवंथ हाउस में जाना ये भी दर्शा सकता है कि फॉरेन में सेटलमेंट हो सकती है या फॉरेन में प्रॉपर्टी भी हो सकती है। वैसे भी ये प्रॉपर्टी के अच्छे योग दिखा सकता है, लेकिन सेवंथ हाउस जो है वो मारक स्थान भी कहा जाता है। तो यहाँ से हम खुले शत्रु जो होते हैं, जिनको हम देख सकते हैं, जो हमारे सामने प्रस्तुत होकर हमारे साथ कॉम्पिटिट कर सकते हैं या लड़ सकते हैं, उनको भी इस हाउस से देखा जाता है। तो फर्स्ट लग्नेश का सेवंथ में जाना इन सबको भी बढ़ावा देता है। लग्नेश का सेवंथ में जाना कहीं ना कहीं बॉडी इम्यून सिस्टम को वीक भी करता है। अष्टम भाव को लॉन्जिविटी का भाव कहा जाता है, यानी कि आयु भाव कहा जाता है, और इसके साथ ही ये लंबी बीमारी का भाव भी है। तो लग्नेश अगर अष्टम भाव में जाए तो जातक की आयु तो लंबी होगी, लेकिन इसके साथ ही उसे लंबी बीमारियां भी मिलेंगी। उसके जीवन में बहुत सारी ऑब्स्टेकल्स होंगी, रुकावटें आएंगी, अचानक से परेशानियां खड़ी होंगी, अप्स एंड डाउन्स देखने को मिल सकते हैं। इसके साथ ही ये पैसे का भाव भी है। ये सेवंथ हाउस से सेकंड है तो आ, आम जनता का भाव भी बोला जा सकता है, तो ये पैसे की ग्रोथ को भी दिखाता है। इसके साथ ही ये स्पाउस के पैसे को भी दिखाता है, तो वो भी अच्छा मिल सकता है। इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी जो पेरेंट्स की तरफ से मिल सकती है या कोई पैसा मिल सकता है, उसको भी ये भाव दर्शाता है, तो वो भी जातक को मिल सकता है अगर लग्नेश अष्टम भाव में गया हो। लंबी बीमारियां देता है तो हो सकता है कोई ऑपरेशन या सर्जरीज भी ये हाउस फर्स्ट हाउस को दे। इसके साथ ही अष्टम भाव हिडन नॉलेजेस का होता है, तो लग्नेश का अष्टम में जाना नेटिव को ऑकल्ट साइंसेस की तरफ या हिडन नॉलेजेस की तरफ भी लेके जाता है। उसका मन रिसर्च की तरफ भी अग्रसर होता है। इसके साथ ही तंत्र मंत्र, जादू टोना भी एट्थ हाउस से देखा जाता है। तो अगर लग्नेश अष्टम में होगा तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि नेटिव पे कुछ इस तरह की क्रिया हुई हो या किसी ने करी हो, ये भी हम कह सकते हैं। लग्नेश अगर नवम भाव में जाए तो ये जातक को बहुत भाग्यवान, बहुत लकी बनाता है। ऐसा जातक बहुत किस्मत वाला होता है। अपने फादर से, अपने गुरुओं से, अपने टीचर से बहुत अटैच होता है। इन सब की सपोर्ट ऐसे जातक को मिलती है जिसका लग्नेश नवम भाव में गया हो। उसके जीवन में हायर एजुकेशन, उच्च शिक्षा जो है वो पॉजिटिव होती है। फॉरेन सेटलमेंट के लिए ये बहुत अच्छा, फॉरेन ट्रेवल के लिए ये बहुत अच्छी प्लेसमेंट होती है। जातक पढ़ाई के लिए फॉरेन जा सकता है। उसे भाग्य की सपोर्ट मिलती है, उसकी फैमिली की सपोर्ट मिलती है। फैमिली बहुत अच्छी होती है, नेम एंड फेम होता है फैमिली का। फैमिली का सुख बहुत अच्छा होता है, फादर का सुख स्पेशली बहुत अच्छा होता है और हायर एजुकेशन से भी बहुत गेन करता है। लग्नेश अगर दशम भाव में जाए तो ये एक बेस्ट प्लेसमेंट कही जा सकती है। लग्नेश का दशम भाव में होना अपने कर्मों से, अपने एफर्ट्स के साथ अपनी जिंदगी को कामयाब बनाने को दर्शाता है। ऐसे जातक अपनी सोसाइटी में अपने दम पर अपना नेम एंड फेम, अपना कैरियर, अपनी रेपुटेशन बनाते हैं। ऐसे जातकों का कैरियर बहुत अच्छा होता है, बहुत सक्सेसफुल होता है। अपने साथ साथ वो अपनी फैमिली का नेम, नाम भी जो है वो भी सोसाइटी में रोशन करते हैं। ऐसे लोगों को गवर्नमेंट का बहुत सपोर्ट मिलता है। आ, हर तरह की हायर अथॉरिटीज जो हैं उनके फेवर उन्हें बहुत मिलते हैं। कुल मिलाकर ये बहुत ही अच्छी प्लेसमेंट कही जाती है जिसमें कि जातक अपने दम पर अपनी जिंदगी को बनाता है, जिसे सेल्फ मेड पर्सनालिटी कहा जाता है। लग्नेश का ग्यारहवें भाव में जाना जातक की हर तरह की इच्छाओं की पूर्ति दर्शाता है। उसकी हर तरह की डिजायर्स जो हैं वो फुलफिल होती हैं। सोसाइटी में मान सम्मान मिलता है, वो बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ सकता है, उसके इनकम के सोर्सेज बहुत अच्छे हो सकते हैं, जिंदगी में प्रॉफिट्स बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे गेन्स मिल सकते हैं। अपनी लाइफ, अपने स्टेटस को खुद स्टैंड ले सकता है, खुद अपने दम पर आगे बढ़ सकता है। इसके साथ ही ये छोटी छोटी यात्राओं को भी दर्शाता है। उस पे जीवन में दोस्तों का बहुत गहरा इम्पैक्ट होता है। छोटी मोटी बीमारियाँ भी इस हाउस से जातक को मिलती हैं।
लग्नेश का बारहवें भाव में जाना खर्चों की वृद्धि करवाता है। क्योंकि बारहवां भाव खर्चों का है तो ऐसे जातक अननेसेसरी खर्चे करने में बहुत माहिर होते हैं। उनके खर्चे उनकी इनकम से या उनकी सेविंग से कहीं बढ़कर होते हैं। लग्नेश का बारहवें भाव में जाना हेल्थ इश्यूज को भी दर्शाता है। छोटी मोटी बीमारियाँ या कुछ ना कुछ बीमारियाँ जो हैं उनके जीवन में आती रहती हैं, जिनके वजह से उनके हॉस्पिटल्स के चक्कर, डॉक्टर्स के यहाँ के चक्कर और मेडिकल एक्सपेंडिचर्स जो हैं वो होते रहते हैं। इसके साथ ही लग्नेश का बारहवें भाव में जातक को आलसी भी बनाता है। काफी हद तक जा, जातक जो है वो लेजी हो सकता है और हो सकता है कि उसका कैरेक्टर भी अच्छा ना रह पाए। बारहवां भाव जो है वो मोक्ष का भाव है, स्पिरिचुअलिटी का भाव है, तो ऐसे जातक जो है वो अध्यात्म की तरफ भी उनका इंक्लिनेशन हो सकता है। बारहवां भाव जो है फॉरेन सेटलमेंट का भी है। लग्नेश का बारहवें भाव में जाना ये दर्शाता है कि जातक अपने जन्म स्थान से दूर रह सकता है या फॉरेन में सेटल हो सकता है। बारहवां भाव जो है वो नुकसान का भी है, तो लग्नेश का बारहवें भाव में जाना हर तरह के जी, नुकसान को जीवन में बढ़ाता रहता है। और ये जो स्थान है ये बेड प्लेजर्स का भी स्थान है, एंजॉयमेंट का स्थान भी कहा जाता है। तो लग्नेश का बारहवें भाव में जाना इन सब चीजों में भी बढ़ोतरी करता है। तो ये थी जानकारी मेरी तरफ से लग्नेश के बारह भावों में कैसा फल होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगले वीडियो तक good bye and God bless you all. Thank you for watching the video.